हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो फिर से मैं हाजिर हूँ 2 फरवरी 2021 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। आप पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, वर्ल्ड लेप्रेसी डे, विश्व कुष्ठ रोग दिवस, ये किस मंथ के लास्ट संडे को ऑब्जर्व किया जाता है पूरे विश्व में? तो वर्ल्ड लेप्रेसी डे हर वर्ष जनवरी मंथ के लास्ट संडे को ऑब्जर्व किया जाता है। इस बार हमारा लास्ट संडे कब पड़ा था? थर्टी फर्स्ट जनवरी को पड़ा था। तो इस बार का जो वर्ल्ड लेप्रेसी डे था वो थर्टी फर्स्ट जनवरी को ऑब्जर्व किया गया। आप सभी को पता है वर्ल्ड लेप्रेसी डे लोगों के बीच अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए लेप्रेसी के विषय में हर वर्ष लास्ट संडे ऑफ जनवरी यानी जनवरी मंथ के लास्ट संडे को ऑब्जर्व किया जाता है। इस बार का जो 2021 का वर्ल्ड लेप्रेसी डे था उसका थीम क्या था? Beat leprosy and stigma and advocate for mental wellbeing. 1954 में ये वर्ल्ड लेप्रेसी डे की शुरुआत हुई थी। किसने शुरुआत की थी? फ्रांस के जाने माने फिलांथ्रोपिस्ट थे राओल फोलेरियो। इन्होंने महात्मा गांधी जी की याद में इस डे को शुरू किया था क्योंकि महात्मा गांधी जी लेप्रेसी से प्रभावित लोगों की सेवा करने में यकीन, यकीन रखते थे। वर्ल्ड लेप्रेसी डे हमारा कब मनाया गया? थर्टी फर्स्ट जनवरी को इस बार मनाया गया। उससे एक दिन पहले क्या था? थर्टीएथ जनवरी। उस दिन हमारा world sorry national martyrs day मनाया गया महात्मा गांधी जी की शहीद होने के दिवस में। उसके अलावा एक फरवरी को यानी उसके next day world leprosy day के नेक्स्ट डे क्या मनाया गया है? नेशनल कोस्ट गार्ड डे। तो ये तीनों दिन याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया की जो flagship public health insurance scheme है, सभी लोग जान गए होंगे आप, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इसके नए सीईओ कौन अपॉइंट हुए हैं? तो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इसके नए सीईओ अपॉइंट हुए हैं आर एस शर्मा। कौन अपॉइंट हुए हैं? R S Sharma. ये देख लीजिए, ये हैं आर एस शर्मा। इनको नेशनल हेल्थ अथॉरिटी द्वारा, जिसने देखिए नेशनल हेल्थ अथॉरिटी जो है वो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की इम्प्लीमेंटिंग बॉडी है। नेशनल हेल्थ अथॉरिटी ने आर एस शर्मा को अपॉइंट किया है जन आरोग्य योजना यानी प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना का नया सीईओ। ये जो आर एस शर्मा है ये किसको रिप्लेस करेंगे? तो इंदु भूषण को रिप्लेस कर देंगे। आर एस शर्मा जो ट्राई है उसके फॉर्मर चेयरपर्सन यानी ट्राई के चेयरपर्सन भी रह चुके हैं। तो आप देखिएगा एक फरवरी से ये सीईओ होंगे प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना या फिर आयुष्मान भारत स्कीम, देखिए जो हमारे इंडिया में 2017 में नेशनल हेल्थ पॉलिसी लॉन्च की गई थी उसमें प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना का जिक्र था। फिर इसको लॉन्च कर दिया गया जो कि 5 लाख पर फैमिली यानी 5 लाख तक का हेल्थ कवर प्रोवाइड करती है। पर फैमिली की बात करो, पर, पर, पर पर्सन की नहीं, पर family. Secondary and tertiary health care facilities के लिए प्रोवाइड किया जाता है। आप इतना याद रखिएगा, सेकेंडरी एंड टर्सरी। तो ये दो क्राइटेरिया हैं, इसके लिए आपका 5 लाख तक का इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जाता है, जिसके नए सीईओ कौन बने हैं? R S Sharma. नया क्वेश्चन है, आ, किसके द्वारा एक break through reference material launch किया गया है ताकि एंटी डोपिंग की फील्ड में केमिकल टेस्टिंग का यूज़ किया सके। तो एंटी डोपिंग की फील्ड में केमिकल टेस्टिंग का यूज़ करने के लिए break through reference material launch किया है किरण रिजिजू ने। किसने? किरण रिजिजू ने। ये देख लीजिए, जो हमारे union sport and youth minister हैं किरण रिजिजू, इन्होंने एक रेफरेंस मटेरियल लॉन्च किया है ताकि एंटी डोपिंग में केमिकल टेस्टिंग का यूज़ किया जा सके। ये हैं किरण रिजिजू, इन्होंने ही उस ब्रेक थ्रू मटेरियल को लॉन्च किया है। अच्छा, ये जो ब्रेक थ्रू रेफरेंस मटेरियल है इसको सिंथेसाइज किसने किया है? नेशनल डोप टेस्टिंग लेबोरेटरी, साथ ही साथ national institute of pharmaceutical education and research Guwahati में जो कि स्थित है। आप नाम याद रखिएगा, रेफरेंस मटेरियल। ये रेफरेंस मटेरियल आप देख सकते हैं एनडीटीएल द्वारा आइडेंटिफाई किया गया था और ग्लोबली एंटी डोपिंग की फील्ड में इसको यूज़ किया जाता है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी द्वारा, और वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी ने इसको मान्यता भी दी है। तो केमिकली एंटी डोपिंग को टेस्ट करने के लिए रेफरेंस मटेरियल लॉन्च किया है किरण रिजिजू ने। वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी का नाम आया है तो आप देखिएगा 1999 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर हमेशा याद रखिएगा वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी का मॉन्ट्रियल कनाडा में है इसका। और प्रेसिडेंट कौन है? Sir Craig Reedie, sir Craig Reedie. Next question है, एशियन क्रिकेट काउंसिल के यंगेस्ट प्रेसिडेंट कौन बने हैं? यानी सबसे कम उम्र के प्रेसिडेंट एशियन क्रिकेट काउंसिल के कौन बने हैं? तो जय शाह, अमित अमित शाह जी के पुत्र जय शाह एशियन क्रिकेट काउंसिल के यंगेस्ट प्रेसिडेंट बने हैं। ये देख लीजिए, एशियन क्रिकेट काउंसिल के जो जय शाह हैं वो न्यू प्रेसिडेंट बन गए हैं और ये यंगेस्ट एवर प्रेसिडेंट हैं एशियन क्रिकेट काउंसिल के। जय शाह ने किसको रिप्लेस किया है? नजमुल हुसैन को रिप्लेस कर दिया है, जो कि बांग्लादेश से बिलोंग करते थे। जय शाह आपको पता ही है सेक्रेटरी हैं बीसीसीआई में और अमित शाह जी के पुत्र हैं। अब एशियन क्रिकेट काउंसिल के यंगेस्ट प्रेसिडेंट बन गए हैं। पहला फैक्ट तो आप ये याद रखिएगा जय शाह के विषय में। दूसरा ये है कि लास्ट 87 ईयर्स में, यानी 1934-35 के बाद पहली बार ऐसा हुआ है जब 2020-21 में रणजी ट्रॉफी ऑर्गेनाइज नहीं की जाएगी। रिसेंटली बीसीसीआई ने अनाउंस किया है। तो बीसीसीआई ने अनाउंस किया है कि इस बार 2020-21 में रणजी मैच नहीं खेले जाएंगे और लास्ट 87 ईयर्स में ऐसा पहली बार हुआ है। आप देखिएगा रणजी मैच की जगह पे विजय हजारे ट्रॉफी जो 50 ओवर का टूर्नामेंट होता है वो खेला जाएगा। साथ ही साथ सीनियर वुमेन्स वनडे टूर्नामेंट खेला जाएगा सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के बाद। तो ये तीनों ट्रॉफी याद रखिएगा, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी और विजय हजारे ट्रॉफी, साथ ही साथ रणजी ट्रॉफी, ये तीनों क्रिकेट से रिलेटेड हैं, ये एग्जाम में पूछ सकते हैं। क्योंकि एसीसी का नाम आया है तो एसीसी की बात कर लेते हैं। Asian cricket council 24 member countries की पार्टनर है। स्थापना हुई थी 1983 में जब इंडिया ने फाइनल जीता था वर्ल्ड कप का। हेडक्वार्टर कहाँ है एसीसी का? सॉरी, एसीसी का हेडक्वार्टर है कोलम, कोलंबो श्रीलंका में। और चेयरपर्सन कौन है? अमिताभ चौधरी। अब इसके नए प्रेसिडेंट कौन बन गए हैं? Jay Shah, youngest president. Next question है, प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी द्वारा कितनी कैटेगरीज में जीवन रक्षा पदक अवार्ड दिए जाएंगे? तो प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद द्वारा तीन कैटेगरीज में जीवन रक्षा पदक अवार्ड दिए जाएंगे। ये देख लीजिए आप, रिसेंटली पीएम सॉरी पीएम नहीं प्रेसिडेंट कोविंद द्वारा चालीस लोगों के लिए, फोर्टी लोगों के लिए जीवन रक्षा पदक अवार्ड्स की जो सीरीज थी उसका अनाउंसमेंट कर दिया गया है। तीन कैटेगरी में ये अवार्ड दिए जाते हैं। किसी की भी लाइफ बचाने के लिए जीवन रक्षा पदक अवार्ड जो है दिए जाते हैं, यानी कोई डूब रहा हो, किसी का एक्सीडेंट हो गया हो, तो अगर आप उसकी लाइफ सेव कर लेते हैं तो शायद आपको भी जीवन रक्षा पदक अवार्ड मिल जाए। चालीस लोगों को इस बार दिए जाएंगे। तीन कैटेगरी हैं, सर्वोत्तम जीवन रक्षक पदक, उत्तम जीवन रक्षक पदक एंड जीवन रक्षक पदक। आप यह देखिएगा, मरणोपरांत भी ये दिए जा सकते हैं। हो सकता है कोई डूब रहा हो, बचाते बचाते आप खुद ही डूब गए लेकिन वो बच गया, तो आपको मिल जाएगा जीवन रक्षा पदक। कोशिश मत करिएगा। लेकिन इस बार का जो सबसे यानी सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक है, इसका नाम याद रखिएगा, सिर्फ एक बंदे को मिला है सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक। किसको मिला है? श्री मोहम्मद मुशीन। देखिए मरणोपरांत मिला है मोहम्मद मुशीन जी को, केरल से बिलोंग करते हैं। नाम याद रखिएगा, कभी भी एग्जाम में पूछ लेंगे। जीवन रक्षा अवार्ड जो है एक अशोक चक्र सीरीज जो गैलेंट्री अवार्ड है उसी के तहत दिया जाता था। अशोक चक्र 1961 में इंस्टीट्यूट किए गए और उसी के बाद जीवन रक्षा पदक अवार्ड भी दिए जाते हैं। तो सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक याद रखिएगा, श्री मोहम्मद मुशीन, केरल से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेव्यू जो कि एक डच स्टार्टअप है, लोगों को अपने ईमेल को मोनेटाइज और पब्लिश करने का ऑप्शन देता है। इसको किसके द्वारा एक्वायर किया गया है? तो रेव्यू को एक्वायर कर लिया है ट्विटर ने। ये देख लीजिए, ट्विटर द्वारा एक डच स्टार्टअप रेव्यू को एक्वायर कर लिया गया है। रेव्यू एक डच स्टार्टअप है, नीदरलैंड का स्टार्टअप है, जो हमारे न्यूज़ सॉरी न्यूज़ लेटर्स होते हैं, ईमेल में यूज़ होते हैं, उनको मोनेटाइज करने का और पब्लिश करने का ऑप्शन देता है। इस समय किसी भी चीज़ का मोनेटाइजेशन पॉसिबल है, मोबाइल नंबर से लेकर जो ईमेल एड्रेस होते हैं उनका, क्योंकि ये बिजनेस का एक नया माइंडसेट है। रेव्यू जो है उसी फील्ड में काम करता था जिसको ट्विटर द्वारा एक्वायर कर लिया गया है। क्योंकि ट्विटर ने एक्वायर किया तो ट्विटर के विषय में जान लीजिए। 2006 में ट्विटर की स्थापना हुई थी, हेडक्वार्टर है इसका कैलिफोर्निया में, जिसको कि वर्ल्ड की सिलिकॉन वैली कहते हैं। और ट्विटर के सीईओ कौन है? जैक डॉर्सी, नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेनरी मोनिस, हेनरी मोनिस को किस टेक जायंट कंपनी ने अपना पहला चीफ कंप्लायंस ऑफिसर अपॉइंट किया है? तो जिस कंपनी पर सबसे ज़्यादा केस हो रहे होंगे उसी ने चीफ कंप्लायंस ऑफिसर अपॉइंट किया होगा हेनरी मोनिस को। तो फेसबुक ने, फेसबुक ने हेनरी मोनिस को अपना पहला चीफ कंप्लायंस ऑफिसर अपॉइंट किया है। ये देख लीजिए, ये हैं हेनरी मोनिस, इनको फेसबुक का पहला चीफ कंप्लायंस ऑफिसर सीसीओ होगा, ये चीफ कंप्लायंस ऑफिसर अपॉइंट किया गया है, क्योंकि रेगुलेटर्स एंड लॉ मेकर्स द्वारा फेसबुक की बहुत ज़्यादा स्क्रूटनी की जा रही थी, तो उसको देखते हुए फेसबुक द्वारा चीफ कंप्लायंस ऑफिसर अपॉइंट किया गया है हेनरी मोनिस को। नाम याद रखिएगा, हेनरी मोनिस, फेसबुक के चीफ कंप्लायंस ऑफिसर। इससे पहले ये वाईकॉम में भी चीफ कंप्लायंस ऑफिसर रह चुके हैं, यहाँ पर देखिएगा। बात करते हैं फेसबुक की, तो स्थापना कब हुई थी इसकी? स्थापना हुई थी 2004 में। हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? कैलिफोर्निया में।
और फेसबुक के चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर कौन बने थे? डेविड बैनर बने थे, जबकि सीईओ कौन है? मार्क जुकरबर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो हमारे टेक्सटाइल मिनिस्टर हैं जुबिन स्मृति जुबिन ईरानी, इन्होंने इंडिया इंटरनेशनल सिल्क फेयर का एट्थ एडिशन किस इंडियन सिटी में इनॉग्रेट किया है? तो इंडिया इंटरनेशनल सिल्क फेयर का आठवां एडिशन जो है न्यू दिल्ली में इनॉग्रेट किया गया है स्मृति जुबिन ईरानी के द्वारा। ये देख लीजिए, स्मृति ईरानी जी ने, जो कि मिनिस्टर ऑफ टेक्सटाइल हैं, इन्होंने इंडिया इंटरनेशनल सिल्क फेयर का आठवां एडिशन न्यू दिल्ली में वर्चुअली इनॉग्रेट किया। आपको पता ही है इंडिया इंटरनेशनल सिल्क फेस्टिवल जो है इंडिया का बिगेस्ट सिल्क फेयर है, आप देखिएगा। इसका मेन पर्पस होता है सिल्क के एक्सपोर्ट को प्रमोट करना, क्योंकि Indian silk export promotion council द्वारा इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है और सिल्क के एक्सपोर्ट से रिलेटेड तो होगा ही। तो आप देखिएगा आठवां एडिशन हुआ है इंडिया इंटरनेशनल सिल्क फेयर का, कहाँ पे? न्यू दिल्ली में इनॉग्रेट किया है स्मृति जुबिन ईरानी ने। इंडिया वर्ल्ड में सेकंड लार्जेस्ट जो है सिल्क प्रोड्यूसर कंट्री है, यानी कि नंबर दो पे है सिल्क प्रोडक्शन में। फर्स्ट कौन है? चाइना है। खास बात क्या है, इंडिया में सिल्क की चारों वेराइटीज जो है उसको प्रोड्यूस किया जाता है। चारों वेराइटीज का नाम पढ़ लीजिए, मलेरी, मलबेरी, ईरी, तसर एंड मुगा। ये चार वेराइटीज हैं सिल्क की जिनको इंडिया में प्रोड्यूस किया जाता है और इंडिया एकमात्र ऐसी कंट्री है जहाँ पे चारों वेराइटीज सिल्क की प्रोड्यूस होती हैं। बात करते हैं Indian silk export promotion council, जिसने कि ये फेयर ऑर्गेनाइज किया है। 1983 में इसकी स्थापना हुई थी एक नॉन प्रॉफिट कंपनी के तौर पर। कंपनी एक्ट के तहत इसकी स्थापना की गई थी और मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के तहत ये कार्य करता है। तो India international silk fair eighth edition New Delhi में स्मृति जुबिन ईरानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, World Economic Forum common trust द्वारा recently restoring cross border mobility event को ऑर्गेनाइज किया गया। आपको पता है restoring cross border mobility event को किसने एड्रेस किया है? तो डॉक्टर हर्षवर्धन ने restoring cross border mobility event को एड्रेस किया है। ये देख लीजिए, जो यूनियन हेल्थ मिनिस्टर हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, इन्होंने W E F common trust के क्रॉस बॉर्डर मोबिलिटी रिस्टोरिंग जो इवेंट था उसको एड्रेस किया है। ये जो restoring cross border mobility event था, इसमें ये डिस्कस किया गया कि ऐसी पॉलिसीज क्या बनाई जाएं जिनसे हमारा travel, tourism, commerce safe and sustainable way में हो सके। तो कोविड क्राइसिस चल रहा है तो सेफ एंड सस्टेनेबल वे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके लिए W E F common trust द्वारा restoring cross border mobility event organise किया गया, जिसको एड्रेस किया डॉक्टर हर्षवर्धन ने। आपको बताइए ये जो इवेंट है ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम बैठक में common project foundation and World Economic Forum द्वारा ज्वाइंटली ऑर्गेनाइज किया जाता है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की बात करें तो 1971 में इसकी स्थापना हुई थी, अब इसके 50 वर्ष कंप्लीट हो गए हैं। हेडक्वार्टर इसका कोलोनी स्विट्जरलैंड में है। फाउंडर एंड सीईओ कौन है, चेयरपर्सन कौन है? क्लॉस स्वाब। मैं आपको बता दूं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की हिस्ट्री में ऐसा सेकंड टाइम हो रहा है जब इसकी एनुअल बैठक दावोस से बाहर हो रही है। कहाँ पे हो रही है? सिंगापुर में हो रही है, याद रखिएगा। 2022 से वापस वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की एनुअल बैठक दावोस में होना स्टार्ट हो जाएगी, इतना याद, याद रखना है आपको। पहली बैठक बाहर कब हुई थी दावोस से? तो वाशिंगटन में हुई थी 2002 के आसपास, अब सिंगापुर में हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामकृष्ण ऑर्डर द्वारा जो प्रबुद्ध भारत एक मंथली जर्नल है उसको पब्लिश किया जाता है। प्रबुद्ध भारत की वन ट्वेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेशन को किसके द्वारा एड्रेस किया जाएगा? तो प्रबुद्ध भारत की वन ट्वेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेशन को पीएम मोदी एड्रेस करेंगे। ये देख लीजिए, पीएम मोदी द्वारा जो रामकृष्ण ऑर्डर के द्वारा पब्लिश होती है प्रबुद्ध भारत मैगजीन, उसके वन ट्वेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेशन को एड्रेस किया जाएगा। प्रबुद्ध भारत मैगजीन जो है या फिर जर्नल है, इसकी शुरुआत की थी 1896 में। किसने की थी? स्वामी विवेकानंद जी ने इसकी शुरुआत की थी। हालांकि अब ये कौन पब्लिश करता है? तो अद्वैत आश्रम मायावटी, इस ये जो उत्तराखंड में है अद्वैत आश्रम मायावटी, उसके द्वारा इसको पब्लिश किया जाता है। प्रबुद्ध भारत इसकी शुरुआत की थी स्वामी विवेकानंद ने नाइनटीन सॉरी एटीन नाइनटी सिक्स में। बाद में उसके दो वर्षों बाद ये जो है अल्मोड़ा राजस्थान से पब्लिश होने लगी थी। बाद में 1899 के आसपास ये अद्वैत आश्रम बेलूर कर्नाटक से पब्लिश होने लगी थी। अब ये इस समय अद्वैत आश्रम मायावटी से पब्लिश होती है, जहां पर इसका one twenty fifth anniversary celebration event organise किया जा रहा है। और प्रबुद्ध भारत के one twenty fifth anniversary celebration event को एड्रेस कौन करेगा? पीएम मोदी। आप देखिएगा, स्वामी विवेकानंद जी का नाम आया तो आपको स्वामी विवेकानंद जी के विषय में ये पता होना चाहिए कि हर वर्ष 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद जी की याद में नेशनल यूथ डे मनाया जाता है। तो रामकृष्ण मठ या और रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद जी ने 1897 में। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके एक वर्ष बाद ही 1898 में इन्होंने बेलूर मठ की भी स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोयोटा मोटर कॉर्प्स ने लास्ट ईयर सेल्स के मामले में जर्मनी की वॉक्सवैगन को पीछे छोड़ दिया है। आपको पता है टोयोटा जो है किस कंट्री की कार मैन्युफैक्चरर कंपनी है? तो टोयोटा जापान की कार मैन्युफैक्चरर है। ये देख लीजिए, लास्ट ईयर जो सेल हुई थी उसमें जापान की टोयोटा मोटर कॉर्प ने जर्मनी की वॉक्सवैगन को पीछे छोड़ दिया है और टॉप प्लेस हासिल कर लिया है। पिछले पाँच वर्षों में ऐसा पहली बार हुआ है जब वॉक्सवैगन को किसी ने पीछे छोड़ दिया है। कोविड नाइन्टीन कैसे चल रहा था? तो ऐसे में टोयोटा के जो ग्लोबल मार्केट सेल का फिगर था वो 11.3% ही ड्रॉप हुआ, लेकिन वॉक्सवैगन का 15.2% ड्रॉप हो गया, जिसकी वजह से टोयोटा बाहर निकल गई। क्योंकि जापान में कोविड का कोई इतना बड़ा इंपैक्ट देखने को नहीं मिला और टोयोटा जापान की फर्म थी तो वो आगे निकल गई। जबकि बाकी कंट्रीज, चाहे जर्मनी हो या फिर यूरोपियन कोई भी कंट्री हो, वहाँ पे कोविड नाइन्टीन का काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट देखने को मिला। ऐसे में टोयोटा जो है इस साल यानी 2020 में वर्ल्ड की लार्जेस्ट कार सेलिंग कंपनी बन गई है। आप देखिएगा, टोयोटा की बात करते हैं, 1937 में टोयोटा स्थापित हुई थी। हेडक्वार्टर इसका आइची जापान में है। चेयरपर्सन कौन है? तकेशी यूचियामदा। और टोयोटा इंडिया, इसके जो हेडक्वार्टर है बेंगलुरु, टोयोटा इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलुरु में है, इंडिया में। 1997 में यहाँ पे स्थापना हुई थी। इसके सीईओ याद रखने की जरूरत नहीं, इंडिया में कौन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, government of India stars project जो है इसको इंप्लीमेंट कर रही है किसकी हेल्प से? स्टार्स मतलब strengthening teaching learning and result of states. ये stars project government of India World Bank की मदद से इंप्लीमेंट कर रही है। टीचिंग से रिलेटेड ये प्रोजेक्ट है, टीचिंग लर्निंग से related stars project. Recently department of economic affairs ने मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के साथ मिलकर वर्ल्ड बैंक के साथ एक डील की है स्टार्स प्रोजेक्ट को फिनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए, क्योंकि वर्ल्ड बैंक भी फिनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करेगा स्टार को और डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स भी फिनेंस प्रोवाइड करेगा। जो स्टार्स प्रोजेक्ट है इसकी टोटल कॉस्ट कितनी है? 5718 करोड़, 5718 करोड़। ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, 3000 करोड़ जो है इसमें वर्ल्ड बैंक देगा लगभग। टोटल 6 स्टेट में स्टार्स स्कीम को रन किया जाएगा, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, सॉरी महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, केरल और उड़ीसा। ये 6 स्टेट हैं जहां पे स्टार स्कीम को रन किया जाएगा। वर्ल्ड बैंक ने कुछ समय पहले ही आपको याद होगा वेस्ट बंगाल में वाटर वेस्ट को इम्प्रूव करने के लिए 105 मिलियन डॉलर का लोन एग्रीमेंट किया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ। तो वर्ल्ड बैंक ने वेस्ट बंगाल में वाटर वेस्ट को इम्प्रूव करने के लिए 105 मिलियन डॉलर अनाउंस किए हैं। वर्ल्ड बैंक जो है दो इंस्टीट्यूशन से मिलकर बना है, IBRD international bank for reconstruction and development, IDA international development association. 1944 में इसकी स्थापना हुई थी, हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में। वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट कौन है? डेविड मालपास। टोटल मेंबर कितने हैं? 189 कंट्रीज हैं। कुछ प्रीवियस वीडियो में 190 कंट्रीज लिखा था ना, उसको एडिट कर लीजिएगा क्योंकि 190 मेंबर आईएमएफ में हुए हैं, अभी तक वर्ल्ड बैंक में नहीं हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी द्वारा 2021 के पल्स पोलियो अभियान की शुरुआत कर दी गई है। आपको बताना है डब्ल्यू एच ओ द्वारा इंडिया को पोलियो फ्री किस वर्ष डिक्लेयर किया गया था? तो डब्ल्यू एच ओ ने 2014 में इंडिया को पोलियो मुक्त घोषित किया था। ये देख लीजिए, रिसेंटली हमारे जो प्रेसिडेंट हैं रामनाथ कोविंद, उन्होंने 2021 के लिए पल्स पोलियो अभियान लॉन्च कर दिया है। 5 वर्ष से सभी छोटे बच्चों को ये पोलियो दिया जाता है, आपको पोलियो की 2 ड्रॉप दी जाती हैं। 31 जनवरी 2021 को national polio immunisation day observe किया जाता है। उसी दिन प्रेसिडेंट कोविंद द्वारा ये पोलियो अभियान की शुरुआत की गई। डब्ल्यू एच ओ ने 2014 में साउथ ईस्ट एशिया रीजन को पोलियो मुक्त घोषित किया था और उसी दौरान इंडिया को भी पोलियो मुक्त घोषित कर दिया था। हालांकि इंडिया में जो पोलियो वैक्सीनेशन प्रोग्राम है वो 1978 में स्टार्ट हुआ था, आपको ये याद रखना है। ये हैं फेमस पर्सनालिटीज इंद्रजीत देव और पॉल जे कर्टजन, दोनों का निधन हो गया, ये देख लेते हैं। ये हैं इंद्रजीत देव, रिसेंटली इनका निधन हो गया, कोलकाता से बिलोंग करते थे, जाने माने टीवी एक्टर थे इंद्रजीत देव, इनका नाम याद रखिएगा, इनका रिसेंटली निधन हो गया। दूसरे कौन है?
Nobel laureate Paul Crutzen recently इनका निधन हो गया। इन्होंने ही ओजोन होल जो अंटार्कटिका के ऊपर हो गया था उसके विषय में लोगों को बताया था। क्रट्जन ओजोन होल के कारण इनको 1995 में केमिस्ट्री का नोबेल दिया था। और क्रट्जन जो थे, पॉल क्रट्जन जर्मनी से बिलोंग करते थे। किसी भी एग्जाम में पॉल क्रट्जन के बारे में पूछ लेगा या फिर ओजोन होल के बारे में पूछेगा, आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो एसबीआई कार्ड ने राम मोहन राव अमारा, बहुत लंबा नाम है, एसबीआई कार्ड ने राम मोहन राव अमारा को एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया है कितने वर्षों के लिए? तो एसबीआई कार्ड ने दो वर्षों के लिए रामा मोहन राव अमारा को एमडी एंड सीईओ अपॉइंट कर दिया है। क्यों? ये देख लीजिए, पहले रामा मोहन राव अमारा को देख लीजिए, इनको दो वर्ष के लिए एसबीआई कार्ड का एमडी एंड सीईओ बनाया गया है। इसलिए बनाया गया है क्योंकि जो अश्विनी कुमार तिवारी थे अब तक MD and CEO SBI card के, अब वो सेंट एसबीआई के मैनेजिंग डायरेक्टर हो गए हैं। उनके साथ साथ यानी अश्विनी कुमार तिवारी के साथ साथ स्वामीनाथन जानकी रमन को भी एसबीआई में एमडी अपॉइंट कर दिया गया है। तो एसबीआई कार्ड में जो एमडी एंड सीईओ की पोस्ट थी वो खाली हो गई थी। अब एसबीआई कार्ड ने एमडी एंड सीईओ किसको अपॉइंट कर दिया है? राम मोहन राव अमारा। नाम है देखिएगा। एसबीआई की बात करें, State Bank of India, India की तीनों प्रेसिडेंसीज बैंक को मिलाकर 1921 में इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया बनाया गया, जिसको 1955 में चेंज करके स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कर दिया गया। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और चेयरपर्सन कौन है? दिनेश कुमार खारा। मैंने पहले बताया था एसबीआई में चार एमडीज होते हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर चार होते हैं। यह क्वेश्चन है, अल्ट्रावायलेट रेस का यूज़ करके ट्रेन कोचेस को सैनिटाइज करने वाली कंट्री की पहली मेट्रो कौन बन गई है? तो कंट्री की पहली मेट्रो बन गई है लखनऊ मेट्रो, जिसने यूवी रेस का यूज़ करके ट्रेन कोचेस को सैनिटाइज किया है। ये देख लीजिए, लखनऊ मेट्रो कंट्री की पहली मेट्रो बन गई है जिसने अल्ट्रावायलेट रेस की मदद से ट्रेन कोचेस को सैनिटाइज किया है। एलएमआरसी ने ये टेक्नोलॉजी, जो यूवी सैनिटाइजेशन की टेक्नोलॉजी है, इसको एफबी टेक्नोलॉजी फर्म से प्रोक्योर किया है, जो कि जयपुर राजस्थान की फर्म है। वर्ल्ड में सबसे पहले जो रेलवे कोच हैं वहाँ पर यूवी सैनिटाइजेशन टेक्नोलॉजी कहाँ यूज़ की गई थी? न्यूयॉर्क में। उसी से इंस्पिरेशन ली है यूपी मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन ने अपने रेल कोचेस को सैनिटाइज करने के लिए। कुछ समय पहले ही डीआरडीओ ने जो यूवी सैनिटाइजेशन टेक्नोलॉजी है इसको सर्टिफाई कर दिया था। सात मिनट में, मात्र सात मिनट में एक रेल कोच को आपके सैनिटाइज किया जा सकता है यूवी सैनिटाइजेशन का यूज़ करके। यूपी की बात करें तो कुछ समय पहले ही फ्री कोचिंग्स प्रोवाइड करने के लिए सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए अभ्युदय स्कीम लॉन्च की गई है यूपी में, जो इसका सेवेंटी फर्स्ट फाउंडेशन डे था ट्वेंटी फोर्थ जनवरी को। उसी दिन सीएम योगी ने अभ्युदय स्कीम लॉन्च की थी। सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ। गवर्नर कौन है यूपी की? आनंदीबेन पटेल। इंडिया की first female chief minister Sucheta Kripalani कहाँ बनी थी? यूपी में बनी थी। इंडिया की first female governor Sarojini Naidu कहाँ बनी थी? वो भी यूपी में बनी थी। आज का लास्ट क्वेश्चन है, आदि महोत्सव जो कि एक नेशनल ट्राइबल फेस्टिवल है न्यू दिल्ली में, इसको किसने इनॉग्रेट किया है? तो आदि महोत्सव को एम वेंकैया नायडू जी ने इनॉग्रेट किया है, जो कि हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं। Vice president M Venkaiah Naidu ji ने आदि महोत्सव जो कि एक नेशनल ट्राइबल फेस्टिवल है इसको इनॉग्रेट किया है दिल्ली में। आप देखिएगा 15 फरवरी तक यह ऑर्गेनाइज किया जाएगा। मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल के अंतर्गत जो ट्राइबेट आपकी ट्राइफेड है उसके द्वारा आदि महोत्सव को ऑर्गेनाइज किया जाता है। 2017 में पहली बार ऑर्गेनाइज किया गया था, तब से लेकर हर वर्ष अब ये ऑर्गेनाइज हो रहा है। ट्राइबल कम्युनिटी द्वारा जो भी क्राफ्ट या फिर उनका जो कल्चर है उसको प्रमोट किया जाता है इस आदि महोत्सव में। तो आप देखिएगा Adi Mahotsav national tribal festival New Delhi में इनॉग्रेट किया गया है एम वेंकैया नायडू द्वारा। इसको ऑर्गेनाइज कौन करता है? TRIFED, tribal cooperative marketing development federation. मैंने आपको बताया ही था। 1987 में इसकी स्थापना हुई थी। वर्तमान में ट्राइफेड के चेयरपर्सन कौन है? रमेश चंद्र मीणा। ये मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के तहत कार्य करता है, आप इतना याद रखिएगा। ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है। आई होप कि आप इन दोनों का जवाब दे पाएंगे। जल्दी ही मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, good bye and जय हिंद।